मैं एक किसान का बेटा हूँ, भापड़ोदा मेरा गांव है। मेरे पिताजी किसानी करते हैं और हम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी देवीलाल और चौधरी काशीराम, बहन मायावती जी की विचारधारा को लेकर इस समाज के बीच में, इस क्षेत्र के बीच में आए हैं, क्योंकि हमने बचपन से और आज तक पढ़ा देखा है कि राजनीतिक लोग जिन्होंने इस देश को पहले भी लूटा है और अब भी लूटने को लगे हुए हैं। पूरे क्षेत्र के अंदर शिक्षा का सबसे बड़ा मुद्दा है। कोई भी ऐसी संस्था हमारे बीच नहीं है जहां हमारे युवा बच्चे, हमारी बहनें, हमारे गरीब घरों के बच्चे जो पढ़ाई के क्षेत्र में आगे जाकर और अपना उज्जवल भविष्य बनाए।
सर, Dalit बेटी का अपमान हुआ है haryana में, तो आपको लगता है इस बार Dalit समाज इसका पूरा बदला लेगा? आरक्षण को लेके बात करें हम तो राहुल गांधी ने एक, एक बड़ा बयान दिया है कि अगर उनकी सरकार आती है तो आरक्षण को पूरे तरीके से ख़त्म कर देंगे, तो इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
निसंकोच ये कहने में कोई भी डर नहीं है कि हम हर वर्ग को तरक्की के रास्ते पे ले जाएंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Dalit Times और मैं हूं एकता यादव आपके साथ। haryana में जल्द ही विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, इसलिए हमारी टीम निकली है चुनावी यात्रा पे और इस वक्त हम मौजूद है बेरी विधानसभा क्षेत्र में और हमारे साथ हैं बीएसपी इनेलो के प्रत्याशी प्रमोद राठी जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है जो आज आप इस चुनावी दौर में समय निकाल कर हमारे पास आए हैं और हमारे बेरी क्षेत्र का आपने जायजा लिया है।
सर, आप अपना परिचय दीजिए, अपने बारे में बताइए।
मैं एक किसान का बेटा हूँ, भापड़ोदा मेरा गांव है। मेरे पिताजी किसानी करते हैं और हम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी देवीलाल और चौधरी काशीराम, बहन मायावती जी की विचारधारा को लेकर इस समाज के बीच में, इस क्षेत्र के बीच में आए हैं, क्योंकि हमने बचपन से और आज तक पढ़ा देखा है कि राजनीतिक लोग जिन्होंने इस देश को पहले भी लूटा है और अब भी लूटने को लगे हुए हैं, वो लोग हमेशा कहीं ना कहीं कभी जातिवाद, कभी धर्म के नाम पर इस देश को, इस प्रदेश को और इस प्रदेश की जनता को बहकाकर सिर्फ और सिर्फ उसे लूटने का काम करते हैं।
सर, अगर हम बात करें तो यहाँ के स्थानीय मुद्दे क्या हैं?
हमारे यहाँ स्थानीय मुद्दे आप ये पूछो हैं कौन से नहीं, क्योंकि मौजूदा विधायक जो पिछली छः बार से बेरी विधानसभा से लगातार विधायक बनते आ रहे हैं, लेकिन आज तक अगर हम बात करें कोई भी सिंगल कार्य जो बेरी हलके की जनता के लिए, किसान के लिए, कमेरे के लिए, किसी पिछड़ा वर्ग के लिए, Dalit समाज के लिए, अगर उन्होंने एक भी कोई कार्य वो अगर कहीं गिनवा दें तो हम आपके सामने हैं। हमारे पूरे क्षेत्र के अंदर शिक्षा का सबसे बड़ा मुद्दा है। कोई भी ऐसी संस्था हमारे बीच नहीं है जहां हमारे युवा बच्चे, हमारी बहनें, हमारे गरीब घरों के बच्चे जो पढ़ाई के क्षेत्र में आगे जाकर और अपना उज्जवल भविष्य बना सकें। साथ में बात रही पीने के पानी की, हमारे क्षेत्र में पीने के पानी की सबसे बड़ी समस्या है। उसके बाद हम अगर आते हैं किसानी पे, जिससे हर घर चलता है, तो हमारे किसानों के ये हालात हैं कि किसान बेचारे यहाँ से ज़मीन बेच कर अपनी औने पौने दाव में, भाव में और क्षेत्र को छोड़ने में लगे हुए हैं। उसके बाद हम बात करें अगर हमारे गांव के किसी भी विकास कार्य की, तो कहीं भी हमारे विधायक द्वारा या बीजेपी जो पार्टी अभी सत्ता में थी उनके द्वारा कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जिससे कोई भी व्यक्ति संतुष्ट हो।
सर, यहाँ दो दशकों से कांग्रेस और बीजेपी की सरकार रही है, तो आप मुझे ये बताइए, अगर आपकी पार्टी की सरकार बनती है तो यहाँ के जो स्थानीय मुद्दे उन पे काम होगा?
मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा मैडम, पहले भी जब चौधरी ओम प्रकाश चौटाला मुख्यमंत्री रहे haryana प्रदेश के, तो सबसे ज़्यादा कार्य उन्होंने हमारे क्षेत्र के अंदर कराने के काम किए। आप झज्जर के अंदर सेक्रेटरीट देखोगे तो वो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की देन है। अगर आप केएमपी देखोगे तो वो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की देन है। अगर आप झज्जर के अंदर पीने के पानी की व्यवस्था देखोगे तो वो चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की देन है। किसानों के गन्ने के भाव अगर आप देखोगे तो सबसे बड़ी then Chaudhary Om Prakash Chautala की है। और जैसे ही हमारी पार्टी सत्ता के अंदर आती है तो इस पूरे haryana प्रदेश को नहीं, पूरे हिंदुस्तान को हमारे नेता पे एक विश्वास है कि चौधरी अभय सिंह चौटाला सिर्फ और सिर्फ किसान और कमेरे का हितैषी है। वो इन पार्टियों की तरह पूंजीपतियों का गुलाम व्यक्ति नहीं है और ना ही उनकी गुलाम विचारधारा है, क्योंकि हमारी पार्टी की विचारधारा चौधरी देवीलाल की विचारधारा है। चौधरी देवीलाल वो व्यक्ति रहे हैं जिन्होंने जब देश गुलाम था हमारा, अंग्रेज हमारे देश पर कब्जा किए हुए थे, उस टाइम पर चौधरी देवीलाल जी लोहे का पीपा होता ना, टीन जिसके अंदर घी डालते हैं, उसको बजाते थे और चौराहे पर जाकर अपने लोगों को जागरूक करने का काम करते थे। तो हम उस विचारधारा के व्यक्ति हैं जिन्होंने हमेशा हमेशा जुल्म के खिलाफ लड़ाई लड़ी है।
बहन जी आने वाली है haryana में, तो उनके आने के बाद माहौल बदल सकता है?
अब मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा, इसका एक सीधा सा असर है। दो विचारधाराएं एक साथ आने लग रही हैं। विचारधारा किसान कमेरे की, इस देश का सारा अस्तित्व किसान और कमेरे के ऊपर है। लेकिन पिछले कुछ समय से आपने देखा होगा, जितना कांग्रेस का कार्यकाल रहा है, जितना बीजेपी का कार्यकाल रहा है, कांग्रेस के कार्यकाल में जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा मुख्यमंत्री होते थे haryana के, उस टाइम पर आपने मिर्चपुर कांड देखा होगा, वो एक सरासर जाति थी हमारे Dalit समाज के साथ। ये लोग वो लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ अमीर लोगों के घर बैठ के और उनकी सोचने वाले हैं। आज जब बहन जी हमारे बीच आएंगी तो सबसे बड़ी चीज़ है जो पीछे आपने देखा होगा, कुछ दिन पहले कांग्रेस पार्टी से हमारी बड़ी बहन है शैलजा जी, उनके साथ देखो आप कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने कैसे जाति सूचक शब्द उनको अपमानित करने का काम किया। लेकिन अब लोगों को एक उम्मीद है, एक भरोसा है कि हम किसान और कमेरे एक स्टेज पर होकर इस देश की, प्रदेश की और फिर इस देश की भूमिका बदलने का काम करेंगे।
सर, Dalit बेटी का अपमान हुआ है haryana में, तो आपको लगता है इस बार Dalit समाज इसका पूरा बदला लेगा?
आपने देखा होगा दो तीन दिन से एक वीडियो चल रही है कि Dalit समाज ने जींद के अंदर महापंचायत करके एक फैसला लिया कि हम कांग्रेस को वोट नहीं देंगे। उससे पहले फैसला पहले ही था कि हम बीजेपी को वोट नहीं देंगे। और बात रही लोगों को विश्वास होता है अपने नेताओं पे कि वो आपके लिए कौन व्यक्ति हैं, क्या काम करने वाले हैं। चौधरी अभय सिंह चौटाला पे हर समाज को गर्व है, बहन मायावती पे हर समाज को, Dalit को, पिछड़ा वर्ग को, हर एक व्यक्ति को ये भरोसा और विश्वास है कि ये दो व्यक्ति जब इकट्ठे होकर आपके लिए राजनीतिक कार्य करेंगे तो उसमें आप वो निसंकोच अब हमारी तरफ जहाँ चश्मे का निशान है वहाँ चश्मा जीतेगा, जहाँ हाथी का निशान है वहाँ हाथी जीतेगा। और उसके बाद आप देखना आठ तारीख को जैसे ही रिजल्ट इस haryana के आएंगे, हाथी चश्मा लगा के चंडीगढ़ विधानसभा में जाने का काम करेगा।
आरक्षण को लेके बात करें हम तो राहुल गांधी ने एक, एक बड़ा बयान दिया है कि अगर उनकी सरकार आती है तो आरक्षण को पूरे तरीके से ख़त्म कर देंगे, तो इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
मैं एक बात बताऊंगा, आप ये देखो, जब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान बनाया तो हर चीज़ देखने को होती है कि अरे हर जाति के पास अलग-अलग व्यवसाय रहे हैं हमेशा से ही, वो वर्गों में बटे हुए हैं। लेकिन ये बड़ी देखने की चीज़ है कि आरक्षण के अंदर किस गरीब के बच्चे को क्या फ़ायदा मिल रहा है, क्योंकि आज सबसे ज़रूरी चीज़ आरक्षण है वो किस लिए है कि जो बीजेपी और कांग्रेस पार्टी है उन्होंने इस आरक्षण को एकदम बट्टे खाते करके सिर्फ पैसे की नौकरियां कर दी हैं, सबसे ज़्यादा पैसा चलता है। अभी आपने देखा होगा कि कुछ दिन से कांग्रेस के नेता कह रहे हैं जो पचास पर्ची लेकर आओगा उसको सरकारी नौकरी मिलेगी, दो लाख नौकरियां हुड्डा साहब देंगे, सबसे ज़्यादा मेरे को जताओ, हमारे हलके को दो लाख दो हज़ार नौकरियां मिलेंगी, बीस हज़ार। ये लोग वो लोग हैं जिस जिन्होंने इस देश को हमेशा बेचा ही बेचा है, लूटा ही लूटा है।
कांग्रेस और बीजेपी की सरकार थी दो दशकों से, तो गरीबों का आत्मविश्वास पूरे तरीके से ख़त्म हो चुका है। तो अगर आपकी पार्टी की सरकार आती है तो आप किस तरीके से उनका आत्मविश्वास वापस लेके आएंगे?
आप एक चीज़ आपने शायद पहले ध्यान किया हो तो जब चौधरी देवीलाल मुख्यमंत्री haryana के थे उस समय पे ऐसी चौपाल का निर्माण चौधरी देवीलाल ने किया था।
तो हमें निसंकोच ये कहने में कोई भी डर नहीं है कि हम हर वर्ग को तरक्की के रास्ते पे ले जाएंगे और जो हमारे गरीब वर्ग हैं उनके लिए अब चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी अभय सिंह चौटाला और बहन मायावती जी ने एक विचार बनाया है कि सौ गज के प्लाट के साथ साथ एक कमरा और लेटरिन बाथरूम उनके लिए बना के देंगे, क्योंकि गरीब के पास अगर हम प्लॉट दे देते हैं तो हमने पीछे देखा परिस्थितियाँ ये रही हैं कि उनको बेचारों को वो बेच के अपना घर गुजर करना पड़ा है। लेकिन जब हम उनको मकान और ये चीज़ें बना के देंगे तो उन पर ये दुख दुविधाएं नहीं आएंगी। दूसरी बात, गरीब के घर में जो लड़की की शादी होती है तो बड़ी परेशानी आती है, तो उसके लिए पहले चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने कन्यादान राशि शुरू की थी, अगर आपको पता हो तो। उसके साथ साथ गर्भवती महिलाएं हैं जो गरीब परिवारों से हैं, उनके लिए गर्भवती भत्ता चौधरी देवीलाल ने लागू किया था। तो उन नीतियों पर चलते हुए हम अब भी जिन जिन चीज़ों की हमारे इन पिछड़े वर्ग के लोगों को ज़रूरत होगी उनको सबसे पहले प्रथम श्रेणी में रख के और उनको पूरा करने का काम किया जाएगा।
आपकी पार्टी, अगर आपकी पार्टी की सरकार आती है तो दलित उत्थान के लिए क्या कार्य करेंगी?
दलित उत्थान के लिए हम सबसे पहले ध्यान करेंगे कि जितने भी युवा हैं दलित वर्ग के, उनके लिए रोजगार का साधन सबसे बड़ी होती है। आपके घर में कमाई का साधन, उसके साथ आपकी रोटी चलती है, रोजी होती है, फिर रोटी चलती है, उसके बाद कपड़ा होता है, फिर मकान होता है। जब हम रोजगार की सुविधा कर देंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा हर वर्ग अच्छा हो जाएगा। फिर दूसरी बात आप देखना सबसे बड़ी कि हमारे दलित समाज की जो बस्तियां हैं वहाँ पीने के पानी की बड़ी समस्याएं हैं, लाइट के लिए बड़ी समस्याएं हैं। तो हम चौधरी ओम प्रकाश चौटाला और चौधरी अभय सिंह चौटाला ने पहले ही कहा है कि जो बीजेपी ने ये जो मीटर बाहर लगा रखे थे ना, जो लोगों की जेब खाली करने का काम कर रहे हैं, इन मीटरों को फाड़ के बाहर फेंकने का काम किया जाएगा और ढाई सौ तीन सौ यूनिट तक फ्री बिजली दी जाएगी।
अगर आपकी पार्टी की सरकार आती है तो यहाँ पे क्या-क्या सुधार करेंगे आप सबसे पहले?
मैं सबसे पहले अगर बेरी क्षेत्र में कोई कार्य करूंगा तो वो हर घर में, हर गांव में पीने के पानी की सुविधा, क्योंकि हमारे क्षेत्र के अंदर कैंसर का रोग बड़ी तेज़ी से फैल रहा है। अगर हम स्वस्थ नहीं होंगे तो हम आगे करेंगे क्या? सबसे पहले पहला सुख निरोगी काया, तो ये हमारे बड़े भी सिखाते हैं। तो जब हमें निरोगी काया करनी है तो पीने का पानी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हमें अपने बच्चों को उच्च शिक्षा, जो डीघल के अंदर, बेरी के अंदर कहीं भी कोई स्थान जहाँ कॉलेज जो स्पेशल हमारी माता हमारी बहनों के लिए हो, जिन्हें बड़ी परेशानी झेलनी पड़ती है, रोहतक जाना पड़ता है या झज्जर जाना पड़ता है, उसके साथ स्वा-, स्वास्थ्य के लिए जो सुविधाएं होंगी वो लागू। फिर जो मेन बात एक और रहेगी, हमारे क्षेत्र में खेतों के अंदर बारिश का पानी बहुत ज़्यादा नुकसान करता है, उसका प्रॉपर बंदोबस्त किया जाएगा कि हमारी फसलें खराब ना हो।
अगर हम बात करें तो कांग्रेस ने एक तरीके से पूरे दलित समाज का अपमान किया है। एक तरफ वो आरक्षण को ख़त्म करने का दावा कर रही है, दूसरी तरफ कुमारी शैलजा का अपमान कर रही है, तो इससे दलित समाज में आक्रोश बढ़ चुका है। तो आपको लगता है इससे माहौल बदल जाएगा पूरे तरीके से?
आप ने देखा होगा पिछले तीन दिन से कांग्रेस और बीजेपी पार्टी के सभी नेताओं को पसीने आ रखे हैं, क्योंकि हम अगर बबूल का पेड़ बोएंगे ना तो जी हमें गुलाब कहीं से नहीं मिलेंगे। आप दलित समाज को तो छोड़ो, ये वो अहंकारी लोग हैं जिन्होंने किसी भी वर्ग को नहीं छोड़ा है और दलित समाज ने हमेशा बदलाव की तरफ रास्ता और कदम बढ़ाए हैं और अब ये उनको देखने को मिलेगा।
कदम तो बढ़ाए हैं पर कोई बदलाव हुआ नहीं है दलित समाज के लिए।
आप एक चीज़ ध्यान में करो, जब जब राज अच्छे व्यक्तियों के आए हैं जिनकी मानसिकता हर कौम को एक साथ लेके चलने की है, तब तब बदलाव हुए हैं। जब चौधरी देवी लाल सत्ता के अंदर आए तो बदलाव हुए हैं। आप मैं आपको बताया ना कि हरिजन चौपाल जो एससी चौपाल थी वो चौधरी देवीलाल ने दी थी, गर्भवती महिला भत्ता चौधरी देवीलाल ने किया था, गरीब की बेटी की शादी के लिए कन्यादान चौधरी देवीलाल चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने। लेकिन कहीं ना कहीं जब चौधरी ओम प्रकाश चौटाला ने बत्तीस सौ छः बच्चों को नौकरियां दी थी, उस समय भाजपा और कांग्रेस ने षड्यंत्र करके पूरे haryana को धोखा देने का काम किया था, क्योंकि उन्हें जचता था कि जब चौधरी ओम प्रकाश चौटाला अगर सत्ता में दोबारा से आ गए तो तुम्हारी दाल नहीं गलेगी, तुम लोगों को नहीं लूट पाओगे। उसके बाद किसी ऐसे व्यक्ति को सत्ता सुख तो नहीं मिला है ना कि जो इन दोनों चीज़ों को, किसान और कमेरे को साथ लेके चलता हो।
सर, कुमारी शैलजा का अपमान हुआ है, ये पहली बार नहीं है कि किसी दलित नेता का अपमान हुआ है और ये कांग्रेस के द्वारा बार बार हुआ जा रहा है, तो इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आप कुछ कहना चाहेंगे?
अब मैं कुछ एक चीज़ और बताऊंगा आपको। हमारी बहन शैलजा से पहले डॉक्टर अशोक तंवर, उनके साथ भी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने ऐसा ही काम किया था। ये व्यक्ति सिर्फ और सिर्फ काम करता है तो गांधी परिवार के जीजा के लिए करता है, उनको प्रॉपर्टी हथियाने के देने का इसका काम है और इसी से उस हुड्डा साहब का घर चलता है। और अब मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा, कल आपने शायद एक वीडियो वायरल हो रखी वो नहीं देखी होगी कि डीगल के अंदर दीपेंद्र हुड्डा और डॉक्टर रघुवीर सिंह कादियान आए हुए थे। आप दलित की बात कर रहे हो, ये किसी समुदाय, समुदाय को नहीं छोड़ते। हमारा एक साथी है, युवा साथी है, तस्वीर अहलावत, डीगल गांव से, स्टेज पर डॉक्टर रघुवीर कादियान ने उन्हें ऐसे कोणियों से मारा है। तो ये लोग अहंकारी लोग हैं और इनका अहंकार अब की बार जनता तसल्ली से निकाल देगी। रही दूसरी बात, जब आठ तारीख को इस haryana के परिणाम आएंगे और चौधरी अभय सिंह चौटाला जब मुख्यमंत्री होंगे ना, तो आप देख लेना ये लोग बिल में घुस जाएंगे, क्योंकि चौधरी अभय सिंह चौटाला ने स्पष्ट शब्दों में कहा है कि हम किसी का अपमान, चाहे वो राजनीति में हमारा विरोधी है या हमारा पक्षधर है, सामाजिक नुकसान, सामाजिक उसका अपमान हम सहन नहीं करेंगे और इन चीज़ों का बखूबी उनसे हिसाब लिया जाएगा।
सभी पार्टियां Dalit उत्थान के लिए काम कर रही है, बोल रही है कि आगे जाती है और Dalit समाज के लिए काम करेगी, पर अगर देखा जाए तो कुमारी शैलजा का जो अपमान हुआ है उसका कारण यही है कि क्योंकि वो एक Dalit है।
ये कमज़ोर मानसिकता के लोग हैं जो कभी भी सच्चाई को फेस नहीं कर सकता ना, वो व्यक्ति दूसरे को दबाने की कोशिश करेगा। यह आपने हर फील्ड में देखा होगा। वो ही कारण बना है कि कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा को डर है कि अगर बहन कुमारी शैलजा अगर वो ऊपर जाएगी तो तेरे को कुर्सी नहीं मिलेगी। उन लोगों को ये मतलब ही नहीं है कि हमें सम्मान किसको देना चाहिए। वो सम्मान को नहीं जानते, ना लोगों के कार्य को जानते, ना विकास को जानते। ये मैंने आपको बताया तो सर, ये एजेंट हैं गांधी परिवार के, जिनका कार्य एक है और गांधी परिवार ने स्पष्ट बता रखा है कि आप लोगों को वहाँ कुर्सी पे बैठ कर हमारे लिए प्रॉपर्टी इकट्ठी करनी है, बस। इसलिए ये बहन शैलजा का अपमान कर रहे हैं कि इन्हें डर है कहीं ना कहीं अगर बहन शैलजा मजबूत होती है तो आप लोगों की कुर्सी निकल जाती है।
सर, उन्होंने अपमान तो किया है, पर उसी के बाद हुड्डा बोल रहे हैं कि ये तो हमारी बहन है, इनका अपमान कोई कर नहीं सकता है। इस वे में उनका भी एक बयान आया है।
अब मैं एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, बहन कहने का जो कारण बना वो कारण बना है कि Dalit समाज ने जब कांग्रेस पार्टी को वोट ना देने की कसम खा ली, लेकिन जो कुमारी शैलजा जी का बयान है वो कहीं ना कहीं राजनीतिक दबाव हो जाते हैं पार्टी के आपस में, लेकिन अंदर से जो उनको ठेस पहुंची है ना, उसका कोई अनुमान नहीं लगा सकता।
उनको ठेस पहुंची है, फिर भी वो अभी कांग्रेस में है। बीजेपी का भी नोता है, बीएसपी इन लोगों का भी नोता है उनके पास पार्टी ज्वाइन करने के लिए, पर अभी खबर आ रही है कि वो कांग्रेस का प्रचार प्रसार शुरू करने वाली है।
अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, चौधरी अभय सिंह चौटाला ने उनको निमंत्रण दिया है कि आप हमारे पास आओ, हम आपको सम्मान देंगे। हमने कोई उनको इसलिए न्योता नहीं दिया कि भाई हमें राजनीतिक फ़ायदा मिल जाए। हमने उनको न्योता दिया, हमारी नीति और नीति है कि हम सबको सम्मान लेके चलें, सबका हम हौसला बढ़ा सके, सबका सम्मान कर सके। को अगर किसी को प्रताड़ित किया जाता है तो वो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन पता नहीं क्यों बहन जी के, के क्या कारण है जो वो अब भी नहीं निकल के आ पा रही, तो वो तो उनको पता होगा। लेकिन हम आपके टीवी के माध्यम से एक बात कहना चाहेंगे कि मैं स्पेशल दलित समाज से ये प्रार्थना करना चाहूँगा कि आप उन हालातों को, उन मंजरों को समझो जो आज कुमारी बहन शैलजा के सामने खड़े हैं, कि अपमान को सहते हुए उन्होंने खून के घूंट पिए हैं, आंसू पिए हैं और वो बेचारी खुल के बोल भी नहीं पा रही। तो मैं अपने समाज से हाथ जोड़ के प्रार्थना करूंगा कि आप उन ताकतवरों को सबक सिखाने का काम करें। अब की बार उनको हरा के उनके घर बैठा के और अपनी सत्ता बनाएं, अपनी सरकार बनाएं, जिससे आपको सम्मान भी मिले, आपको मान भी मिले और आपका विकास भी हो।
सर, आप हमारे चैनल के द्वारा यहाँ के क्षेत्र के लोगों से कुछ बताना चाहेंगे, कुछ कहना चाहेंगे?
मैं एक ही बात कहूँगा, हमारा क्षेत्र मैडम हमेशा एक अलग ही पर्सनैलिटी का रहा है। आपने शायद नहीं पता हो तो मैं कुछ थोड़ा अपने गांव के बारे में आपको बता देता हूँ। ये गांव भी हमारा ही गांव, हमारे जैसे गांव से निकास होके यहाँ हम बैठे हैं। वो हमारे गांव का इतिहास रहा है, जब अंग्रेज़ों ने इस देश को गुलाम कर रखा था और जब लगान वो लेते थे तो हमारे गांव ने कभी लगान नहीं दिया अंग्रेज़ों को। तो हम लड़ाका प्रकृति के व्यक्ति हैं और मैं अपनी बेरी विधानसभा की जनता को प्रार्थना करूंगा कि जो 30 साल से हमें गुलाम बना के रखा है, सिर्फ झूठी बातों पे, अपनेपन की, चौधरी की बातों पे, उन सब से बाहर निकल के अब की बार 5 तारीख को वोट डालो तो सिर्फ और सिर्फ विकास के नाम पे, युवाओं के रोजगार के नाम पे, अच्छी शिक्षा के नाम पे, अच्छी स्वास्थ्य सुविधाओं के नाम पे, किसान कमेरे की आय दुगनी हो उसके नाम पे।
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आपका।